नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशनी गुप्ता और आप सभी का हमारे YouTube channel kitchen of queen में स्वागत है। आज हम जानेंगे आम खाने के कुछ ज़बरदस्त फ़ायदों के बारे में। आम आम को फलों का राजा कहा जाता है। यह न सिर्फ स्वाद में अच्छा होता है बल्कि सेहत के लिए भी बेहद फायदेमंद होता है। इसमें कई तरह के विटामिन जैसे विटामिन ए, विटामिन सी और विटामिन डी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अलावा आम में fibre, minerals, iron, potassium, beta carotene, bioactive यौगिक व अन्य खनिज तत्व होते हैं। आम का सेवन कई तरह से किया जा सकता है। आम को खाली पेट खाना सेहत के लिए बेहद बहुत अच्छा माना जाता है। यह शरीर में एनर्जी बूस्टर की तरह काम करता है। जहां एक और यह स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होता है, वहीं इसका अधिक मात्रा में सेवन स्वास्थ्य को नुकसान भी पहुंचा सकता है। तो आइए जानते हैं आम खाने के फायदे और नुकसान के बारे में। उससे पहले आप इस वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो चलिए हम जानते हैं आम खाने के फ़ायदे के बारे में। हार्ट के लिए फ़ायदेमंद। हार्ट को स्वस्थ रखने के लिए आम का सेवन बहुत फ़ायदेमंद होता है। अगर आप मौसमी फल आम को अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो आपका हार्ट स्वस्थ हो सकता है। आम के सेवन से दिल की बीमारी का खतरा कम हो सकता है। इसमें मौजूद पोषक तत्व दिल को स्वस्थ रखने में मदद करता है, इसीलिए आपको आम जरूर खाना चाहिए। खून की कमी के लिए शरीर को अगर जरूरी पोषक तत्व ना मिले तो शरीर में खून की कमी हो सकती है। आम में आयरन की अच्छी मात्रा होती है। आम में मौजूद विटामिन सी शरीर में आयरन के अवशोषण में मदद कर सकता है। खून की कमी में आम का सेवन लाभकारी हो सकता है। इसका सेवन एनीमिया की समस्या से राहत दिलाने में मदद करता है। हड्डियों के लिए आम में विटामिन ए और सी मौजूद रहता है। इसके अलावा इसमें कैल्शियम और बीटा कैरोटीन भी पाया जाता है, जो हड्डियों को मजबूत व स्वस्थ रखने में मदद करता है। आम में ल्यूपॉल नामक एक यौगिक तत्व होता है, जो सूजन और गठिया से बचाव करने में हमारी मदद करता है।
हाई ब्लड प्रेशर के लिए आम का सेवन ब्लड प्रेशर की समस्या से ग्रसित लोगों के लिए बेहद फायदेमंद होता है। इसमें पाया जाने वाला बीटा कैरोटीन और फाइबर सेहत के लिए लाभकारी होता है। यह बीपी कंट्रोल करने में मदद करता है, इसीलिए आम के मौसम में इसका सेवन जरूर करना चाहिए। कोलेस्ट्रॉल के लिए आम में विटामिन सी, पैक्टिन और फाइबर होता है, जो खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करने में सहायक है। कोलेस्ट्रॉल की समस्या से बचने के लिए आम का सेवन फायदेमंद माना जाता है। आम में प्रचुर मात्रा में न्यूट्रास्यूटिकल मौजूद होता है, जो कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करता है। इसमें मौजूद पोषक तत्व गुड कोलेस्ट्रॉल के स्तर को बढ़ाने में भी मदद करता है। दिमाग के लिए आम में पाया जाने वाला बायोएक्टिव तत्व दिमाग को स्वस्थ रखने में मदद करता है। माना जाता है कि रोजाना कच्चा या पक्का आम डाइट में शामिल करने से दिमाग तेज और याददाश्त मजबूत होती है। आम में ऐसे कई पोषक तत्व होते हैं जिनसे दिमाग का तेजी से विकास करते हैं। इसमें मौजूद विटामिन बी की प्रचुरता मस्तिष्क के लिए अच्छी मानी जाती है। पाचन के लिए आम में फाइबर की उच्च मात्रा पाई जाती है, जो पाचन को नियमित करने में बहुत ही सहायक है। इसमें कुछ ऐसे एंजाइम्स मौजूद होते हैं जो कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन के पाचन को बढ़ावा देते हैं, जिससे भोजन को ऊर्जा में बदलने में मदद मिलती है। इसके सेवन से पाचन संबंधी समस्याओं से राहत मिलती है। इसमें लैक्सेटिव यानी पेट को साफ कर रखने का गुण होता है, इससे कब्ज की समस्या भी दूर होती है। आँखों के लिए आम को आँखों के लिए बहुत लाभकारी माना जाता है। इसमें विटामिन ए और कैरोटेनॉइड पाया जाता है, जो आँखों के लिए महत्वपूर्ण पोषक तत्व है। विटामिन ए की मदद से आँख से संबंधी विकारों को दूर किया जा सकता है। विटामिन ए की कमी से आँखों की रोशनी पर असर पड़ता है। ऐसे में आम का सेवन आँखों को स्वस्थ रखने का काम करता है, इसीलिए आप आम का सेवन जरूर ही करें। इम्यूनिटी के लिए आम में विटामिन सी काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो शरीर से प्रतिरक्षा तंत्र को स्वस्थ और मजबूत रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। विटामिन सी सफ़ेद रक्त कोशिकाओं के उत्पादन को बढ़ा देती है, जिससे हमारी इम्यूनिटी और अधिक मजबूत हो जाती है। आम में कॉपर, फोलेट, विटामिन ई और विटामिन बी जैसे तत्व पाए जाते हैं, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं।
तो ये थे आम खाने के फ़ायदे। चलिए अब हम जान लेते हैं आम खाने के नुकसान क्या है। आम का ज़्यादा मात्रा में सेवन करने पर शरीर में गर्मी बढ़ना, लूज मोशन, पेट दर्द, उल्टी, वजन बढ़ना और डायबिटीज़ बढ़ने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा अधिक मात्रा में कच्चे आम का सेवन करने पर गैस या पेट दर्द की समस्या भी हो सकती है। आम खाने से पहले इसे 20 मिनट के लिए पानी में डालकर रखने से इसकी तासीर सामान्य हो जाती है। साथ ही आम के ऊपरी हिस्से को ठीक से साफ कर लेना चाहिए, नहीं तो इससे गले में खराश या खुजली की समस्या भी हो सकती है। आजकल मार्केट में तो आम ढेर सारी मिल रही है, तो आप लोग को पता चल ही गया होगा कि आम खाने के फ़ायदे और नुकसान क्या है। तो इसलिए आप लोग आम का सेवन ज़रूर ही करें, लेकिन सोच समझ कर ही करें और ज़्यादा मात्रा में ना करें। आम खाए लेकिन एक सीमित मात्रा में ही आम खाए। आम खाना किसे पसंद नहीं होता, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि वो आम किस किस का फेवरेट है, आम खाना किस किस को पसंद है, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। साथ ही ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और साथ ही इस वीडियो को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। हो सके तो आप इसे Facebook, WhatsApp, Messenger, Twitter, Instagram हर जगह फैलाइए देश भर में, ताकि वे लोग भी जान सके आम खाने के फ़ायदे और नुकसान क्या है। फिर मिलते हैं एक और नई हेल्थ टिप्स वाली वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। Thanks for watching this video. Bye bye guys, take care.